इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Nisarga Herbs Imuplus Veggie Caps प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने में मदद करता है। इसमें ऐसे तत्व होते हैं जो डब्ल्यूबीसी और मैक्रोफेज को बढ़ाने में मदद करते हैं और इस प्रकार बीमारियों और संक्रमणों को दूर रखते हैं। इसके अलावा ये रोगाणुरोधी, इम्यूनोस्टिम्युलेटरी, एंटीफंगल, एंटीवायरल और जीवाणुरोधी गुणों का प्रतीक है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, टिनोस्पोरा कोडियोफोलिया संक्रमणों के प्रति शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाकर योगदान देता है। इसमें मजबूत रोगाणुरोधी और इम्यूनोस्टिम्युलेटरी गुण शामिल हैं। दो, करकुमा लोंगा सूजन में राहत देता है और दर्द को भी कम करता है। यह एंटीफंगल और एंटीवायरल गतिविधि का प्रतीक है। तीन, एम्ब्लिका ऑफिसिनालिस में विटामिन सी का समृद्ध स्रोत होता है और यह एक पुनरुद्धार एजेंट के रूप में कार्य करता है। ये कोलेजन के नियमन के माध्यम से घाव भरने की गतिविधि में भी मदद करता है। चार, विथानिया सोमनीफेरा शरीर को तनाव से निपटने में मदद करता है। ये डब्ल्यूबीसी और मैक्रोफेज को बढ़ाने में मदद करता है, जिससे बीमारियों और संक्रमणों से बचा जा सकता है। इसके अलावा इसमें एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। पाँच, जिंजिबर ऑफिसिनाले आंतरिक शरीर प्रणालियों को विनियमित करने और कार्य को सामान्य करने में उपयोगी है। यह एक परिसंचरण उत्तेजक के रूप में भी काम करता है। छः, अजादिरचता इंडिका एक रोगाणुरोधी, एंटीवायरल और जीवाणुरोधी एजेंट के रूप में काम करता है। ये रक्त शोधन में भी मदद करता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।